असलाम अलेकुम कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली आई होब के सब ठीक होंगे तो हाँ जी मैं यहां पर एक ब्रैंड न्यू मुबाइल फोन की ओपनिंग कर रही हूँ और आप लोगी बिल्कुल ना समझेगा कि यह मुबाइल मेरा है यह मुबाइल हर्किस भी मेरा नहीं ह और यह मॉडल है समस लेक्षी एट्वटी एस और यह मुबाइल मेरा नहीं है यह मुबाइल मेरी मदर का है उन्होंने मुझे अमंगवाए तो इसकी अurn कर रही हूँ ओपनिंग उन्होंने मुझें करवाई है इसकी तो यह है इसका गरांटी कार्ण ड़िना गरांटी वह तो भी है और मैंने पड़ा ही नहीं कि इसकी कितनी है यह गरंटी कितनी उन्होंने दी हुई है मेरे हाल से शायद सिक्स मंथ की होती होगी या वान येर की मुझे अब सभी से पता नहीं है तो इसकी अन्बॉक्सिंग मैं कर रही हूँ तो सूरी मैं ना सारी वीडियो उसके बाद से मेरी पता नहीं क्या मसला हो यूडियो शूट नहीं हो पाई तो मैंने सोचा कि मैं चलें आपको ऑपन करके जो मैंने अगली वीडियो में शूट करके दिखा देती हूँ मोबाइल की क्योंकि उसके वीडियो में से प्रॉब्लम आ गई थी तो यह है मोबाइल इसके कैमरे का बहुत अच्छा है अभी तो बैटरी टाइम जाहिर सी बात है अच्छी होगी नेया है तो अगर आप में से किसी के पास यह मोबाइल है यूज हो रहा है तो मुझे से कमेंट सेक्शन में और मेरे अगले अब वीडियो में आगे देखते हैं मैं अपने थोड़ी सी मुझा को जो मैं खिला रही हूं वो मैं रूटीन आपके साथ शेयर करने वाली है वेलकम तो मारे सिंपल व्लॉग्स तो हां जी मुझे किसे ने पूछा था कि आप मुसा को मतलब कि ब्रेकफस्ट लंच और डिनर में क्या देनी है तो मैंने सोचा कि मैं आपको वीडियो के जरीए जो अपने व्लॉग के तुरूप बताऊं कि मैं मुसा को ब्रेकफस्ट में लंच और डिनर में क्या देती हूं तो इस टाइम तो हैर दुपहर का टाइम है दो ब्रेक फास्ट तो मुसा सुबा नो बजे कर लेते हैं वैसे फीडर वो साथ बजे पीते हैं इसके पर नो बजे के करीब वो एक सॉलिड में कुछ भी प्यूरी वगरा फ्रूट की ले लेते हैं और अब भी तो हैर में उसके लिए बना रही हूं दलिया और इस टेम हमारी मश को यह दे ही देती हूं गंदम का दलिया हो और सबसे पहले तो मैं बता दूंगे मुसा सुक्त इस टाइम जो ए वो 10 महिनों के हैं मतलब 10 मंही। मैं उसके लिए बना रही हूं वैसे मैं दलिया उसको ब्रेक फास्ट में भी देती हूं लेकिन अगर कभी ब्रेक फास्ट में जल्दे जल्दे कुछ कुछ देना हो तो मैं किसी भी fruit की इसको मैं प्यूरी बना के दे देती हूं और दिन में मैं फिर उसको लाजमी दल्या दे दूंगी रात में उसको दल्या बिल्कुल नहीं देती हूं क्योंकि जरा digest होने में problem होती है दिन में सही है बचा खाता है खेलता है अच्छे से डाजिस्ट भी हो जाता है तो मैंने अभी इसमें थोड़ा सा पानी डाला हुआ है पानी डालके मैं नरम कर रही हूँ जब थोड़ा नरम हो जाएगा तो मैं फिर इसमें दूड डाल दूँगी और शूगर जो है मैं मुसा को देने के लिए मैं शूगर नहीं डालती हूँ मैं जब यह बन जाता है तो बीच में थोड़ा सा खनी मिक्स करके मुसा को खिलाती हूँ तो दलिया जो है वैसे ज़रा थोड़ा सा अगर स्टमक अगर आपका बेबी का अच्छा है अच्छे से डाइजस्ट कर लेता है तो ठीक है आप देए उसको वीक में चाहे दो बार तीन बार दे दें लेकिन अगर थोड़ा सा प्राब्लम होती है बच्चा डाइजस्ट नहीं कर पाता है तो पिर आप एक बार दे दो तो इनफ रहेगा बाकि सूजी की खीर फ्रूट्स प्यूरी और वेजटेबल प्यूरी वह साथ साथ चलता रहता है वह देते रहें आप बच्चे के लिए अब यह सबको जरूरी हो जाता है जब बच्चा सिक्स मन्स प्लस हो जाता है तो इसको सॉलिड में आप हर चीज उसको देना शुरू कर दें तो मैं यह मुसा के लिए दर बना रही थी दलिया और साथ में हमारी जो सफाई वली आती है ना उनी से हमने कपड़े दुन्वाने के लिए भी बोला हुए तो वह साथ में कपड़े दो नहीं थी तो मुझ तो तो थोड़ा पानी डाल द द दिया नरम और तो दूड़ दोस् teraz यह इदर अभी तयार हो जाएगा दलिया यह देंके लिए यह है मेरा दलिया थोड़ासा ज्यादा बन गया था ये मैंने अपने लिए एक प्लेट में डाल दिया और साथ में ये थोटा जो है ये बॉल में मुसा के लिए डाल दिया और मुसा को आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये किस तरह से फुल मस्ती कर रहे हैं इनको खाने का कोई होश नहीं है ना ही इनको बुक लगती है मैं इनको जबरदस्ती एक एगेंटा में इनके साथ खेलते हुए बस इनको मैं खिला देती हूँ अगर मैं इनको बिठा के खिलाओंगी कि अच्छा आजें खाने का टाइम होगा तो ये कभी भी नहीं खाएंगे इस तरह से ये बस खेलते हुए ही ये खाते हैं तो अभी मैं इनको खिलाओंगी और फिर आप मैं आपसे डिनर की रूटीन भी शेयर करती हूँ बताती हूँ कि डिनर में क्या पकेगा मुसा के लिए हान जी अब मुसा का ये डिनर का टाइम हो चुका है इवनिंग टाइम है ये तो मैं मुसा के लिए बना रही हूँ पालक पालक को थोड़ा सा मैं बॉाइल करूंगी मैंने छोट एक चुटकी उसमें एक चुटकी से भी कम मैं इसमें नमक भी डाल दिया हुआ है साथ में अगर बच्चे को किसी और चीज़ का भी टेस्ट बीच में पसंद है जिसांसे जीरा है या थोड़ी सी लस्सन के एक एक से आदा जो जवाज में डाल दो आलू मैंने साथ में डालनी है अगर आपने कोई और सबसी भी एड़ करनी है वो भी डालने तो यह मैं मुसा के लिए साथ में डिनर में बना रही थी पालक और अभी मुसा खेल रहे हैं जिसांसे आपको नजर आ रहा होगा यह खेलने पर उसके बाद मैं इनको यह पालक खिलाऊंगी आप मैंसे पालक को स्टीम भी कर सकते हैं मैं बल्कुल हलका सा बॉयल कर ले तो बस नरम ही करना होता है और उसके बाद मैं ग्राइंडर से लाजमी इसको ग्राइंड करती हूँ क्योंकि मुसा ना कोई भी जो सॉलिटी चीज होती है उसको बहुत ज़रा थिन फॉर्म में लेते हैं या बहुत प्यूरी फॉर्म में लेते हैं वो ज़रा सख्त फॉर्म में हो जाए ना तो वो बिल्कुल नहीं खाते वो इस तरह से अपना दिल हराप करना शुरू हो जाएंगे कि वोमिटिंग आ गई है इस तरह से तो मैं इसलिए उसको बॉयल करूंगी पालक को और फिर उसको ग्राइंडर में अच्छी तरह से मैं उसको ग्राइंड करने के बाद इसको खिलाऊंगी डिनर में तो यह है मेरी रूटीन में प्यूरी दती हूँ हमारी यहां पे करीब में ही है वहां पे अच्छी वराइटी मिल जाती है लेडिस की भी गार्मिट्स बच्चों की गार्मिट्स भी तो मौसम चेंज हो रहा था जिसा तो मैंने मुसा के लिए दो सूट लेकर रही हूँ और यह जो स्काइबलू है यह अभी तक मैंने इसको नहीं पहनाई है तो यह बिल्कुल न्यू है मैं इसको यह भी पहनाऊंगी दो चर दिन में इसको यह भी पहना दूंगी तो मौसम जी सांस के अब चेंज हो रहा है फरोरी है और हर रोज तकरीबन बहुत तेज वली दूप निकल रही है तो मौसम काफी चेंज हो गया हुए तो मैं मौसम के लिए यह दो सूट ले आई थी अगर मार्श और अपरिल में तो जाहिर और शॉपिंग होगी तो उससाब से अच्छी हाइट है उसकी तो कपड़े उसके साइज में काफी प्रॉब्लम हो रहा है तो मैं इसलिए उसके लिए दो सूट ले आई हूँ आई हूँ आगे मार्च और अपले में और लेकर आने पड़ेंगे अब भी फिल हाल के लिए ये दो ले मैं लेकर आई हूँ सर्दियों के भी इसके पास काफी ड्रेस हैं वो भी ये पहन रहा है और आगे ये थोड़े जिनों तक मैं इसको ये भी पहनाना स्टार्ट कर दूँगी तो इसलिए मैंने सोटा कि चलो मैं पहले ही लेकर आ जाओं ताके बाद में जब एकदम से गर्मी आ गई तो फिर वो परिशानी नहों के अच्छा भी कपड़े हरीद ने इसलिए पहले ही हरीद के मैंने रख लिए हैं तो मैं आप लोग को दरसलिए वीडियो मैं इसली शूट किया ताकि मैं बता सकूँ के बच्चों के लिए अपने मेडियम रेंज में आने हैं आसकल जो गरोइंग बच्चे होते हैं उनके लिए मीडियम रेंज में आप कपड़े लेकर आहें जादा कोई हाई फाइफाई बच्चे को ग्रोइंग एज वले बच्चे को घर में पहनाने के लिए आप उसको मिडियम रेंज के ही कपड़े पहना है आई होप कि आज आपके मेरे आपको आज का मेरे व्लॉग पसंद आएगा इसके साथ में इजाज़त दीजिए